देखे मामला बेगू सराइबे एक बार फिर से निगरानी विभाग के द्वारा बड़ी कारवाई की गई है उससे जुड़ा हुआ है दस हदार रुपे घूश लेते हुए एक लिपिका को रखे हांस की रफ्तार कर लिया गया है देखे मामला बेगू सराइबे एक बार फिर से निगरानी विभाग के द्वारा बड़ी कारवाई की गई है उससे जुड़ा हुआ है दस हजार रुपे घूश लेते हुए एक लिपिका को रंगे हांथ गिरफ्तार कर लिया गया है गिरफ्तारी के बाद निगरानी विभाग की टीव ने आरूपी लिपिका को अपने साथ पटना ले आई है बताया जा रहा है कि जिला सिच्छा पददिकारी कारियाले में कारियरत किरानी किशूर कुमार मिश्टरा के द्वारा बखरी अनुमंडल के मद्ध विद्याले हेमनपूर में पदस्थापित सिच्छक दिनेश कुमार से वेतन रिलीज करने के एवज में दस हजार रुपे कि मांगी थी नियोजित सिच्छक दिनेश कुमार का वेतन लंबे समय से भुकतान नहीं हो पाया है और एक बार फिर से निगरानी विभाग ने रंगे हांतों दस हजार रुपे रिसुवत लेते हुए घिरवतार कर लिया है सबसे पहले आप बयान सुनिए किस तरीके से ये तमाम चीजों पर नजर रखी गई और कारवाई की गई है सरमीला कुमारी जो की जिला सिच्छा पदधिकारी है उन्होंने तमाम बातों को बारिक्यों से बताया है किस तरीके से तमाम चीजों पर नजर रखी जा रही थी और कैसे 10,000 रुपे लेते हुए रंगे हाथ धर्द भूचागे। कौन टीम के द्वारा पकड़के लेके गया है। तो आपने सुना तमाम चीजों को बारीकियों से बता रही थी और साफ साफ लवजों में कहते नजर आ रही थी कि 10,000 रुपे घूस लेते रिशुवत लेते हुए पकड़े जाने पर ग्रिफतारी हुई है निगरानी विभाग के द्वारा लगतार कारवाई कीजा रही है। आसे लोगों पर जो की करपसन में डूबे हुए हैं। ख्यार लाइप सिटीज के साथ बने रहे हैं। अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। तुरें सब्सक्राइब कर ले आपका बहुत-बहुत सुक्रिया।